समास की परिभाषा से भी प्रश्न आता है कि शब्द समूहों को संक्षिप्त करना। क्या करना? संक्षिप्त करना। संक्षिप्त मतलब छोटा करना। जैसे राजा की आज्ञा तो राजाज्ञा बोल देते हैं उसको, क्या बोलते हैं? राजाज्ञा। अब देखिए समास कितने प्रकार का होता है भैया, समास कितने प्रकार का होता है, समास के बारे में जरा बताइए आप। तो समास के कितने? समास के छह होते हैं। छह होते हैं नहीं? एक होता है अव्ययी भाव समास, होता है कि नहीं होता है? अव्ययी भाव समास। और दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है तत्पुरुष समास। तीसरा क्या होता है? अव्ययी तत्पुरुष। तीसरा आपका क्या होता है भैया? कर्मधारय समास होता है कि नहीं? कर्मधारय। इसके बाद चौथा आपका द्विगु समास होता है, पांचवा आपका द्वंद्व समास होता है और छठा आपका बहुव्रीहि समास होता है। क्या होता है? बहुव्रीहि समास होता है। होता है कि नहीं होता है? यही छह होते हैं समास ना, यही छह होते हैं। हाँ, अब देखो यहाँ पे जैसे एक बात बताओ, <coughs> जिसका प्रथम पद क्या होता है? अव्यय होता है और, और अव्यय प्रधान होता है। अब जैसे ये देखो ये सब अव्ययी है, प्रति एक ही है, प्रति यहां भी है, प्रति यहां भी है, प्रति यहां भी है, तो ये क्या है? ये अव्ययी भाव समास है। जैसे यथा है तो ये उपसर्ग पहचानो आप, यथा है तो यथा अवसर, यथा शीघ्र, यथा मति, ये क्या है? अव्ययी भाव है, है कि नहीं? यथा रूप, यथा विधि, यथा, ये प्रथम पद जो है अव्यय प्रधान है, ये परिवर्तित नहीं होगा। जैसे आ उपसर्ग होता है, आ जन्म, आ मरण, है ना, ये क्या है? अव्यय प्रधान है। आ जीवन, आ समुद्र। जैसे बे होता है ना, बे उपसर्ग होता है, तो बे का मतलब बेमन, बेराह, बेखटके, बेहिचक, बेईमान, बिना ईमान के, है ना, बेनाम, बेअक्ल, बेरोजगार, बेशक, बेनकाब। और एक बात आप यहां याद रखना कि रिपीटिशन वाले, मतलब जो रिपीट होते हैं, जैसे बातों बात, जैसे रातों रात, जैसे घर घर, जिसकी पुनरावृत्ति होती है वो भी अव्ययी भाव में आते हैं। जैसे हाथों हाथ, जैसे दिनों दिन, बीचों बीच, घड़ी घड़ी, देखो रिपीट हो रहा है कि नहीं? घर घर का मतलब प्रत्येक घर, घड़ी घड़ी का मतलब प्रत्येक घड़ी, हर समय। सकुशल, है ना, सकुशल में आपको देखोगे कहीं कहीं बहुव्रीहि समास भी मिलेगा, लेकिन एनसीईआरटी में आपको सकुशल में यही मिलेगा। अगर मैं एनसीईआरटी की बात करूं तो यही मिलेगा, है ना। तो सपरिवार, इसमें परिवार के साथ। उसके बाद सहर्ष, बद होता उपसर्ग, बदतमीज, बदौलत, बाकायदा, ब उपसर्ग होता है ना, बखूबी, भर उपसर्ग होता है, भरपेट, भरसक, ये सब अव्ययी भाव में आएंगे। क्या आएंगे? अव्ययी भाव में। तो समस्त पद देखो यहाँ पे, जैसे अब ये देखो तत्पुरुष समास है। अब अगर हम आए तत्पुरुष समास पे, किस पे आए? तत्पुरुष। तो तत्पुरुष आप जानते हैं क्या होगा?
तत्पुरुष का मतलब जिसमें कारक होता है, जिसमें विभक्ति होती है, जिसमें कारक होता है यानी जिसमें विभक्ति। देखो जैसे यश प्राप्त तो यश को प्राप्त, तो क्या हो गया? तत्पुरुष। ग्रामगत मतलब ग्राम को गया हुआ, क्या है? तत्पुरुष। गगन चुंबी मतलब गगन को चूमने वाला, क्या हो गया? तत्पुरुष। स्वर्ग प्राप्त यानी स्वर्ग, स्वर्ग को प्राप्त, तो जहां पे आपको कारक मिले तत्पुरुष। जेब कतरा मतलब जेब को कतरने वाला तत्पुरुष। वनगमन यानी वन को गया हुआ तत्पुरुष। तुलसीकृत यानी तुलसी द्वारा कृत तत्पुरुष हो जाएगा। जन्मांध मतलब जन्म से अंधा तत्पुरुष हो जाएगा। शोकाकुल मतलब शोक से आकुल तत्पुरुष हो जाएगा। बाढ़ पीड़ित मतलब बाढ़ से पीड़ित तत्पुरुष हो जाएगा। मन चाहा मतलब मन से चाहा तत्पुरुष। भयाकुल मतलब भय से आकुल। क्या आप बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? आप बात समझ रहे हो? आप बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? अरे प्रधान प्रधान नहीं, कारक संबंधी जहां पे आपको मिलेंगे वहां पे तत्पुरुष समास हो जाएगा। जैसे ईश्वर प्रदत्त तो ईश्वर द्वारा प्रदत्त तत्पुरुष, हस्तलिखित हाथ के द्वारा तत्पुरुष, मालगाड़ी माल के लिए गाड़ी तत्पुरुष, रसोई घर रसोई के लिए घर तत्पुरुष। जहां पे आपको कारक मिलेगा, कारक मिलेगा मतलब ये छह चीजें जहां पे मिलेंगी तोड़ने पर, कर्ता नहीं कर्म कारक यानी जहां पे आपको को मिलेगा, करण कारक जहां पे आपको से या के द्वारा मिलेगा, से या के द्वारा मिलेगा, कर, कर्म करण और और संप्रदान। संप्रदान का मतलब होता है जहां पे आपको को मिलेगा या के लिए मिलेगा वहां पे तत्पुरुष समास हो जाएगा। अपादान जहां पे से मिलेगा अलग होने के लिए वहां पे तत्पुरुष समास हो जाएगा। अपादान के बाद अधिकरण जहां पे आपको में या पर मिलेगा अधिकरण वहां पे क्या हो जाएगा, में या पर। अधिकरण और संबंध कारक तो जहां पे आपको का के की मिलेगा रा रे री, एक दो तीन चार पाँच छः, पक्की पहचान यही है, है ना। पीडीएफ वहां पे मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। अब देखो स्नान घर यानी स्नान के लिए घर तत्पुरुष, देशभक्ति देश के लिए भक्ति तत्पुरुष, गौशाला गाय के लिए शाला तत्पुरुष, रोग मुक्त यानी रोग से मुक्त तत्पुरुष, देश निकाला यानी देश से निकाला तत्पुरुष, प्रदूषण रहित यानी प्रदूषण से रहित तत्पुरुष, गुणहीन यानी गुण से हीन। इसके प्रकार होते हैं लेकिन प्रकार पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, है ना। चलिए अब अगले प्रश्न पे, अगले प्रश्न पे अब देखो जैसे पथभ्रष्ट यानी पथ से भ्रष्ट तत्पुरुष, बंधन मुक्त तत्पुरुष, ऋण मुक्त तत्पुरुष, धर्म भ्रष्ट तत्पुरुष, चरित्रहीन तत्पुरुष, सेनापति तत्पुरुष यानी सेना का पति, राजाज्ञा राजा की आज्ञा तत्पुरुष, राजपुत्री राजा की पुत्री तत्पुरुष, पवन पुत्र पवन का पुत्र तत्पुरुष, प्रेम सागर प्रेम का सागर, हरि भक्त हरि की भक्ति, गंगा जल गंगा का जल, घुड़दौड़ घोड़े पर दौड़ है ना, घोड़े की दौड़, देश प्रेमी देश का प्रेमी, सब तत्पुरुष है। भारत रत्न भारत का रत्न, घुड़सवार, घोड़े पर सवार, प्रेम मग्न, प्रेम में मग्न, दही बड़ा, दही और बड़ा, सांभर बड़ा, सिर दर्द, सिर में दर्द, आप बीती, आप पर बीती। पिछली बार आया था कि नहीं आया था? पिछली बार वाले एग्जाम में आया था ना। हाँ, वनवास, वन, वन को गया हुआ ना, वन में वास, वन में वास, वन में रहने वाला, शरणागत, शरण में आया हुआ, जलमग्न, जल में मग्न, कला निपुण, कला में निपुण। अब इसी का प्रकार होता है बच्चा, प्रकार पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं प्रकार क्या क्या होता है। जैसे देखो, जैसे मैं आपको बताता हूं, एक पीडीएफ ऐड करता हूं, देखो मैं आपको बताता हूं। तत्पुरुष के भेद होते हैं। कर्म तत्पुरुष क्या होता है? कर्म तत्पुरुष। दूसरा होगा करण तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष। संप्रदान तत्पुरुष कैसे पहचानोगे ये भी बता देता हूं। अपादान तत्पुरुष, अपादान तत्पुरुष, संप्रदान अपादान। उसके बाद देखोगे अधिकरण तत्पुरुष, क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष। इसके बाद आप देखोगे संबंध तत्पुरुष, क्या हो जाएगा? संबंध तत्पुरुष। इसको कैसे पहचानोगे जरा मुझे बताओ, क्योंकि कर्म तत्पुरुष में को होता है, करण तत्पुरुष में से या के द्वारा होता है, होता है कि नहीं होता है? से या के द्वारा होता है। संप्रदान में आपका क्या होता है? को या के लिए होता है, को या के लिए, है ना। और अपादान में क्या होता है? से अलग होने के लिए होता है। अधिकरण में में या पर होता है, है ना। और आप देखोगे संबंध में का के की, का के की रा रे री, यही तो होता है, होता कि नहीं होता है जरा बताइए।